तो दोस्तों, एक तरफ जहां पे इंडियन एयरफोर्स के द्वारा MRFA टेंडर को लेके अपने कदम को मजबूत किया जा रहा है और जल्द से जल्द इंडियन एयरफोर्स के लिए बेस्ट एयरक्राफ्टों को खरीदने का तैयारी किया जा रहा है, तो वहीं पे दूसरी तरफ हाल फिलहाल में इस टेंडर को लेके कई सारे बड़े घटनाएं घट चुका है, जिनमें दोस्तों सबसे पहला और सबसे बड़ा घटना तो रशियन एयरक्राफ्टों के इस टेंडर से बाहर होना कहा जा रहा है, जबकि दूसरा घटना जो है वो है इस टेंडर में तीन एयरक्राफ्टों को हॉट फेवरेट कहना। पर वहीं पे दोस्तों इंडियन एयरफोर्स के कुछ अधिकारियों की तरफ से हाल ही में मीडिया को जानकारी दिया गया है कि इस बार MRFA deal मतलब 114 फाइटर एयरक्राफ्टों के टेंडर के अंतर्गत इंडियन एयरफोर्स के द्वारा सबसे ताकतवर तरीन Aircraft इवन Rafale से भी ताकतवर तरीन एयरक्राफ्टों को खरीदा जाएगा। और इस टेंडर में एक ऐसा Aircraft भी है जो Rafale एयरक्राफ्टों को आसानी से पछाड़ सकता है, जो कि फिलहाल तक इस टेंडर में हॉट फेवरेट बना हुआ है। दोस्तों, यूरेशियन टाइम्स के हाल ही के एक रिपोर्ट में इंडियन एयरफोर्स के अधिकारियों का हवाला देते हुए ये दावा किया गया है कि MRFA टेंडर में जो सबसे फेवरेट Aircraft है मतलब Rafale Aircraft, उसे भी पछाड़ सकता है। एक ऐसा Aircraft इस टेंडर में अब हॉट फेवरेट बनने जा रहा है। बेसिकली दोस्तों Rafale एयरक्राफ्टों को 114 फाइटर एयरक्राफ्टों के टेंडर में सबसे पहले पसंद के रूप में इसलिए देखा जा रहा है क्योंकि पिछले बार के टेंडर को भी इन्हीं एयरक्राफ्टों ने जीता था और उसी कारण के वजह से जहां पे इंडियन एयरफोर्स के लिए 36 Rafale एयरक्राफ्टों को परचेस किया गया है, तो वहीं पे अब नेवी के लिए भी 26 Rafale एयरक्राफ्टों को परचेस किया जा रहा है। और दूसरी तरफ अब दोस्तों ये जो 114 फाइटर एयरक्राफ्टों का टेंडर है ये इंडियन एयरफोर्स के लिए कितना महत्वपूर्ण है, तो ये इस बात से ही पता चल जाता है कि असल में एयरक्राफ्टों को खरीदने का प्रयास इंडियन एयरफोर्स के द्वारा 15 साल पहले से किया जा रहा है। पहले इस टेंडर को MMRCA मतलब मीडियम मल्टी रोल कॉम्बैट एयरक्राफ्टों का टेंडर कहा जाता था, जिसके अंतर्गत Rafale एयरक्राफ्टों को विनर तो घोषित किया गया, लेकिन केवल मात्र 36 एयरक्राफ्टों को खरीदने के बाद टेंडर को स्क्रैप कर दिया गया। बेसिकली दोस्तों उस टेंडर के ही कंटिन्यूएशन को 114 फाइटर एयरक्राफ्टों का टेंडर या MRFA टेंडर कहा जा रहा है। अब इस टेंडर में रिपोर्ट के मुताबिक इंडियन एयरफोर्स के सामने आठ एयरक्राफ्टों का ऑफर हो चुका है, जिनमें अमेरिका के तीन, रशिया के दो और यूरोप के तीन Aircraft है। अब दोस्तों इस टेंडर में अब तक के सबसे स्ट्रॉन्ग कंटेंडर के साथ फिलहाल दो एयरक्राफ्टों को और स्ट्रॉन्ग दावेदार के रूप में देखा जा रहा है, जिनमें एक तो है अमेरिका के F fifteen E x, जबकि दूसरा है यूरोपियन देश स्वीडन के तरफ से निर्माण किया हुआ J S thirty nine Gripen E aircraft. अब दोस्तों इन एयरक्राफ्टों को भी एक स्ट्रॉन्ग दावेदार के रूप में इसीलिए देखा जा रहा है क्योंकि पहले के टेंडर के मुकाबले में अब इन एयरक्राफ्टों को काफी अपग्रेड करके इंडियन एयरफोर्स के सामने ऑफर के तहत रखा गया है। और ऊपर से दोस्तों रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि इन एयरक्राफ्टों को भारत के सामने जिन ऑफरों के तहत रखा गया है वो खाली भारत के जरूरतों को ही पूरा नहीं करेगा, बल्कि इस तरीके का ऑफर कोई भी अन्य Aircraft बनाने वाला कंपनी भारत के सामने नहीं रख सकता। दूसरी तरफ दोस्तों अगर Rafale एयरक्राफ्टों को देखा जाए तो भारत के द्वारा 36 Rafale एयरक्राफ्टों को खरीदने के बाद एक तरीके से इन एयरक्राफ्टों के बिक्री में एक नया जान आया। और आप लोगों को ये भी बता दूं कि अब डेसॉल्ट एविएशन के पास Rafale एयरक्राफ्टों के एक्सपोर्ट को लेके ऑलरेडी 200 के आसपास ऑर्डर है। फिलहाल भारत और फ्रांस के अलावा Egypt, Qatar, Greece, Croatia, Indonesia, United Arab Emirates जैसे देशों के द्वारा इन एयरक्राफ्टों को खरीदा गया है और ऑर्डर दिया गया है। तो वहीं पे इस खबर में यह भी दावा किया जा रहा है कि बड़े मात्रा में सऊदी अरब भी इन एयरक्राफ्टों को खरीद सकता है। अब दोस्तों, अगर ग्राइफिन एयरक्राफ्टों को देखा जाए तो रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि पिछले हफ़्ते ही इंडियन एयरफोर्स के ऑफिशियल एक्स प्लेटफॉर्म में ग्राइफिन एयरक्राफ्टों का ऑफ़र का ज़िक्र किया गया। दोस्तों, इस ऑफिशियल पोस्ट में यह भी बताया गया है कि किस तरीके से इंडियन एयरफोर्स की तरफ़ से रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल को लेकर तैयारी किया जा रहा है और किस तरीके से स्वीडन के साब ग्रुप के द्वारा 114 फाइटर एयरक्राफ्टों के टेंडर में नेक्स्ट जनरेशन के इन एयरक्राफ्टों का ऑफ़र किया गया है। अब दोस्तों, इतने सारे एयरक्राफ्टों का ऑफ़र हुआ है, लेकिन ग्राइफिन एयरक्राफ्टों को लेकर जो पोस्ट आया है, ये भी एक तरीके से हैरानपूर्ण है और इन्हीं कारणों की वजह से अब ग्राइपिन एयरक्राफ्टों को भी इस टेंडर में one of the front line runner कहा जा रहा है। अब दोस्तों, देखा जाए तो भारत की तरफ़ से रिक्वेस्ट फॉर इन्फॉर्मेशन साल 2018 में ही जारी कर दिया गया था और रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि जल्द ही मतलब इस साल के अंत से पहले शायद रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल भी जारी कर दिया जाए। हालाँकि इसके अलावा एक्सेप्टेंस ऑफ़ नेसेसिटी को लेकर भी एक स्टेप है, उसे भी जल्द से जल्द पूरा करने को लेकर कहा जा रहा है। दूसरी तरफ़ दोस्तों, आप लोगों को यह भी बता दूँ कि ग्राइफिन एयरक्राफ्टों के सामने कई तरीके की चुनौती है, जिनमें सबसे बड़ा चुनौती इंडियन एयरफोर्स के लिए ही बनाया जाने वाला स्वदेशी Aircraft मतलब तेजस मार्क टू Aircraft है। हालाँकि इन चुनौतियों के बावजूद ग्राइपिन एयरक्राफ्टों को अगर एक फ्रंटलाइन Aircraft के रूप में यहाँ पे देखा जा रहा है तो एक तरीके से आप कह सकते हैं कि कुछ ना कुछ अवश्य हुआ होगा। और दोस्तों, इस कुछ ना कुछ में सबसे बड़े बात के रूप में मेक इन India इनिशिएटिव को ही देखा जा रहा है। अब दोस्तों, अब तक तो Rafale एयरक्राफ्टों के संभावनाओं को ग्राइफिन एयरक्राफ्टों के वजह से टाला नहीं जा सकता है, लेकिन जिस तरीके से ग्राइफिन एयरक्राफ्टों को लेकर खबर आ रहा है उसे देखते हुए तो यही दावा किया जा रहा है कि अगर आखिर में दो एयरक्राफ्टों के बीच में घमासान होता है तो वो ग्राइपिन और Rafale के बीच में ही होगा। अब दोस्तों, ग्राइपिन एयरक्राफ्टों को मेक इन India इनिशिएटिव के कारण ही सबसे स्ट्रॉन्ग Aircraft के रूप में फ़िलहाल देखा जा रहा है। हालाँकि दोस्तों, डैसॉल्ट एविएशन की तरफ़ से भी इशारा देते हुए ये बताया जा चुका है कि डैसॉल्ट एविएशन अपने और एक मैन्युफैक्चरिंग प्लांट को भारत में तैयार करना चाहता है और दोस्तों, कोई छोटा मोटा प्लांट नहीं बल्कि सालाना चौबीस Aircraft तक निर्माण करने का प्लांट बनाने के इरादे के अंतर्गत डैसॉल्ट एविएशन आगे बढ़ रहा है और दोस्तों, यहाँ से डैसॉल्ट एविएशन अन्य एशियाई देशों को भी एयरक्राफ्टों को एक्सपोर्ट करना चाहता है। जबकि ग्राइफिन एयरक्राफ्टों के मामले में मेक इन India इनिशिएटिव इसीलिए आसान है क्योंकि दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों में जिन इंजनों का इस्तेमाल किया जा रहा है वो इंजन तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों में भी इस्तेमाल होगा और दोस्तों, इन्हीं इंजनों को अमेरिका से ट्रांसफ़र ऑफ़ टेक्नोलॉजी के अंतर्गत भारत में बनाने को लेकर India के द्वारा खरीदा गया है। अब दूसरी तरफ़ दोस्तों, अगर ग्राइपिन एयरक्राफ्टों को 114 फाइटर एयरक्राफ्टों के टेंडर के अंतर्गत परचेस किया जाता है तो उसके इंजन भी संपूर्ण रूप से भारत में बनके इन एयरक्राफ्टों में लग सकेगा। हालाँकि दोस्तों, ग्राइफिन एयरक्राफ्टों के लिए सबसे पहले टेंडर में Rafale एयरक्राफ्टों को हराना पड़ेगा और दोस्तों, टेंडर में Rafale एयरक्राफ्टों को हरा के अगर ग्राइपिन Aircraft प्राइस नेगोशिएशन तक आ जाता है तो यहाँ पे ग्राइफिन एयरक्राफ्टों के लिए सब चीज़ आसान हो सकता है। ऑलरेडी स्वीडन की तरफ़ से ग्राइफिन एयरक्राफ्टों को भारत में बनाने को लेकर अपना प्रस्ताव कई बार रखा जा चुका है। इवन स्वीडन के साफ ग्रुप की तरफ़ से तो सौ प्रतिशत ट्रांसफ़र ऑफ़ टेक्नोलॉजी का बात भी पहले से कहा जा चुका है। दोस्तों, ग्राइफिन एयरक्राफ्टों को अगर देखा जाए तो एक सिंगल इंजन का Aircraft है, जिससे कि इन एयरक्राफ्टों को और भी कई मामलों में बेनिफिट मिलेगा, जिनमें एक तो इन एयरक्राफ्टों के कॉस्ट कम होगा, दूसरा इन एयरक्राफ्टों के जो ऑपरेशनल कॉस्ट है वो भी कम होगा।
ऊपर से साब ग्रुप की तरफ से अपने एक बयान में यह भी बताया गया है कि भारत के पास Rafale एयरक्राफ्टों के लिए जो एग्जिस्टिंग हथियार है उन हथियारों का भी इस्तेमाल ग्राइपिन एयरक्राफ्टों में हो सकेगा। और आपको ये भी पता होगा कि ग्राइपिन एयरक्राफ्टों में भी मिटियोर जैसे मिसाइल और कई तरीके के यूरोपियन हथियार लगाया जा सकता है। ऊपर से स्वीडन के साब ग्रुप की तरफ से अपने एक बयान में यह भी बताया गया है कि ग्राइपिन एयरक्राफ्टों का कीमत इस टेंडर में स्थित सभी एयरक्राफ्टों से खाली कम ही नहीं है, बल्कि ग्राइपिन Aircraft किसी भी अन्य एयरक्राफ्टों के मुकाबले में काफी कम पैसे में अपने फ्लाइट और अपने अन्य काम को अंजाम दे सकता है, जो कि इन एयरक्राफ्टों के लिए एक बेनिफिट होगा। लेकिन दोस्तों इसी सेम कैटेगरी का Aircraft हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की तरफ से बनाया जा रहा है, जो कि इन एयरक्राफ्टों के लिए सबसे बड़ा चुनौती है। फिलहाल दोस्तों अगर ग्राइफिन ई एयरक्राफ्टों को देखा जाए तो इन एयरक्राफ्टों के टोटल दो वेरिएंट है, जिनमें एक है ग्राइफिन ई जो कि सिंगल सीटेड फाइटर Aircraft है, जबकि दूसरा है ग्राइफिन एफ जो कि ट्विन सीटेड ट्रेनर वेरिएंट है। एयरक्राफ्टों के अगर आकार को देखा जाए तो ग्राइफिन ई Aircraft का लंबाई करीबन 15.2 मीटर मतलब 49 फीट 10 इंच है, तो वहीं पे ग्राइफिन एफ Aircraft का लंबाई इससे थोड़ा अधिक मतलब 15.9 मीटर मतलब 52 फीट के आसपास है। हालांकि इसके अलावा सभी पैरामीटर सेम है और Aircraft के अगर चौड़ाई को देखा जाए तो इसका विंग स्पैन करीबन 8.6 मीटर मतलब 28 फीट 3 इंच है, तो वहीं पे इसका हाइट 4.5 मीटर स्क्वायर मतलब करीबन 14 फीट 9 इंच है। Aircraft के विंग एरिया 30 मीटर स्क्वायर मतलब 320 स्क्वायर फीट है, तो वहीं पे इसका एम्प्टी वेट करीबन 8000 किलोग्राम और मैक्सिमम टेक ऑफ वेट करीबन 16,500 किलोग्राम है। दोस्तों ग्राइफिन ई Aircraft के अगर फ्यूल कैपेसिटी को देखा जाए तो बताया जा रहा है कि इंटरनली ये 3400 किलोग्राम के फ्यूल को कैरी कर सकता है और एक्सटर्नली ड्रॉप टैंक के सहारे 3537 किलोग्राम के फ्यूल को ये कैरी कर सकता है। हालांकि इसके अलावा इसके पेलोड क्षमता करीबन 7200 किलोग्राम का है। Aircraft में इंजन के रूप में एक जनरल इलेक्ट्रिक के A four one four G E thirty nine E engine का इस्तेमाल किया गया है, जिसे कि R M sixteen after burning turbofan engine भी कहा जाता है, जिसका ड्राई थ्रस्ट 61.83 किलोन्यूटन और maximum after burning thrust 98 kilonewton है। Aircraft के परफॉर्मेंस को अगर देखा जाए तो इसके मैक्सिमम स्पीड 2100 किलोमीटर पर आवर मतलब मार्क 2 है, तो वहीं पे इसके कॉम्बैट रेंज 15,000 किलोमीटर और फेरी रेंज करीब करीब 4000 किलोमीटर है। Aircraft के सर्विस सीलिंग मतलब ऊंचाई में जाने का क्षमता 16,000 मीटर मतलब करीबन 52,000 फीट तक है, जबकि यहाँ पे ये Aircraft प्लस नाइन जी से लेकर माइनस थ्री जी तक दबाव झेल सकता है। दोस्तों Aircraft में जो सबसे बड़ा फीचर है वो है इसका शॉर्ट टेक ऑफ और शॉर्ट लैंडिंग। रिपोर्ट के मुताबिक ग्राइपिन जैसे Aircraft केवल मात्र 500 मीटर के रनवे से टेक ऑफ कर सकता है और 600 मीटर के रनवे पे ये लैंड कर सकता है। वहीं पे दूसरी तरफ इन एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले हथियारों को लेकर बताया जा रहा है कि इसमें मेन गन के रूप में एक 27 मिलीमीटर के कैनन का इस्तेमाल किया गया है, जबकि इसके अलावा इसमें 10 हार्ड पॉइंट है, जिनमें 3 हार्ड पॉइंट अंडर फ्यूसलाज, 2 विंग में और एक एक विंग टिप में है। दोस्तों Aircraft में मिसाइल के रूप में I R I S T, M nine side winder, A darter जैसे मिसाइल, एम बी डी ए के Meteor, K P D three fifty, R V S fifteen antiship missile को कैरी किया जा सकता है, जबकि बॉम्ब के रूप में P B twelve, mark eighty two, G B U thirty nine, alternative small diameter bomb को कैरी किया जा सकता है और अन्य एवियोनिक्स के रूप में इसमें electronic counter measure system, digital joint reconnaissance pod, Rafale के reconnaissance pod, listening three targeting pod और active electronical scan array radar का इस्तेमाल हुआ है। दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि ये जो स्वीडन के साब ग्रुप के एयरक्राफ्टों का जिक्र किया जा रहा है, क्या ये MRFA tender में Rafale एयरक्राफ्टों को हरा सकेगा या नहीं, कमेंट करके अपने राय अवश्य दीजिए। दोस्तों आज के इस video को यही पे ही करते समाप्त, किसी और एक दिन किसी और एक video में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।